भारत में भी करता है, भारत से आकर भी करता है, यहाँ पर आकर के बड़ी-बड़े श्टॉर खोलता है, माल चलाता है, सुपर मार्केट खोलता है, और बीफ बेशता है, सभी तरह का मीट बेशता है, भारत में अच्छा था हो, वहाँ खेती करता था, और पर्चुनी की दुकान करता था सुन्दर दुकान थी कोई कपड़े की दुकान थी किसी के जूते की दुकान थी वह ठीक था यह डॉलर का लालच आडर देता है कि कल इतना पॉंड भी फ्लाना 200 पॉंड 500 पॉंड सुपर मार्केट चलाता हूं वो कहता है कि कल आठ गाये काटकर मुझे लाना आठ गायों के एत्या करना मुझे लाना काटके मैं बेचूंगा डॉलर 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 एकटे हो जाएंगे नोट भर जाएंगे मेरे तिजोरियों में मैं धना डॉजाओंगा फिर यहां भी दिखलाओंगा बड़ी बड़ी कारों में गूमके और अएरोपलेनों मोड के भारत वालों को दिखलाओंगा कि मैं कौन हूँ यह एहंकार भरा मनुष अपनी मान प्रतिष्टा के कारण अपनी इंद्रिय तरप्ती के कारण अपनी भोग विलाशों के कारण अपने एहंकार को फुलाने के कारण सब कुछ भूल जाता है फिर भगवान उसको कहां से याद आएंगे भगवान को याद करने के लिए तो कुछ तो आपके पास पवित्र शरीर चाहिए पवित्र आसन चाहिए पवित्र घर चाहिए पवित्र किचिन चाहिए पवित्र मन चाहिए पवित्र विचार चाहिए पवित्र भावना होनी चाहिए आपके इरद में तब जाके थोड़ा बगवान की और आँखे खोलते हो या चलने लगते हो कही है या बगवान की विंडो आपकी और खुलती है बुरे विचारों में कुछ नहीं होता बुरे विचारों में तो बुरे काम होते है बुरे भाव उठें तो बुरे काम होते है कुब भाव उठें तो बुरे काम होते है नहीं सुभाव उठनी चाहिए सुभाव आत्मा का भाव सुभावी नाम शब्द दिया है आपका ओरिजिनल सुभाव आत्मा सुरूप से जो सुभाव है आत्मा का सुभाव है उस परमीश्वर को प्रसंद करना शुद्ध कारी करना पापकारियों से बचना धर्म कारी करना पुर्ण कारी करना यह आत्मा का स्वभाव है भगवान की सेवा करना भगवान की सेवा भगवान सरवत्र हैं आप थोड़ा सीखो तो कि भगवान की सेवा कैसे होती है आपके पड़ोस में कोई भूका बैठा है परिवार में अन्न नहीं है खाने को और आपके पास धन है और अन्न भी है क्या आप मदद नहीं कर सकते क्या उस उन लोगों में आप परमीश्वर को नहीं देख सकते उन लोगों के इर्दे में बैठे परमात्मा को नहीं देख सकत मदद सब तो बनाया है लिए उनकी सेवा करनी चाहिए सारवदैन फूल से, मीठी बानी से नजदीक बैठ करके, पानी पिला करके किसी भी रूप से, जहां भी आप सेवा करते हैं वो भगवान की सेवा है कि बगवान सरवत्र व्यापत है, पेड़ो में भी किसी पौदे को, आपके घर में पौदे होते हैं उनको टाइम टू टाइम जल पिलाते हैं वो भी भगवान की सेवा है अपने बच्चों को निलाते हैं, निखारते हैं सुलाते हैं, खिलाते हैं, पिलाते हैं, स्कूल बेजते हैं, ये बगवान की सेवा है, लिए बगवान को जान लो तब बगवान की सेवा है, यदि ये ही जाना कि ये मेरा बेटा है, मैं इसका बाप, इसको पड़ा लिखा के बड़ा बनाऊंगा, तो बगवान को आप नहीं पेचाने ली एक प्रतिशतली है सरवत सब craving मैं भगवान उसके हिरदे से अर्जंति इंती स्प्रारी मात्र के रदे में पेड़ प less कि इड़ उके प्रुब कि इड़ काप चाजस्ते हैं हालांकि पौदे को आपने नुक्सा नहीं पहुचाया पौदे के नजदीक में एक कीड़े को मारा तो भी वो पौदा काप जाता है वहां भी भाव हैं वहां भी विचार हैं यह तमाम सरष्टी लैवद है जहां कोई मर रहा है वहां कुछ हमारा मर रहा है इसको जानने के लिए आपकी भावना में शुद्धता चाहिए और भावना में शुद्धता तभी आती है तब हम शुद्ध कारियों में उतरें शुद्ध शास्त्रों को पढ़ें शुद्ध के साथ बैठें उठें तब आपकी भावना शुद्ध होती है उस परमेश्वर की सेवा है शुद्ध की सेवा करना शुद्धम शर्णम गच्चामी उस शुद्ध की शर्णम जाओ बुद्धम शर्णम गच्चामी उस बुद्धिमान की शर्णम जाओ जिसको परम ज्यान है दम्मम शर्णम गच्चामी वो धर्म की शर्ण में जाओ, धर्म क्या है? आपकी आत्मा का स्वभावी धर्म है, आपकी आत्मा का जो ओरिजिनल स्वभाव, पेम स्वरूपा, ज्यान स्वरूपा, आनंद स्वरूपा, क्षमा स्वरूपा, दया स्वरूपा, जो ओरिजिनल नेचर है आत्मा की, उसकी शर Eliminated Consciousness लेकर के संसार में दुख पा रहे हो बार-बार, जनमते हो, मरते हो, बीमारियों में, सड़ते हो, गड़ते हो, अपमानित होते हो, सारा कोड़ा करकट इखटा करते हो, फिर त्याक के जाना भी पड़ता है इसको. लिए उसकी शरण माने से आपकी अदोगती नहीं होती, आप नीचे को नहीं गिरते, आप उपर को चड़ते हैं, उपर को चड़ते हैं आप, आनंद की और चड़ते हैं, ग्यान की और चड़ते हैं, सच पूछो तो, आप उस असली समराट की सीट को प्राप्त करने के लिए चड़ते हैं जिसको परम पत कहा है जिसको विश्णु पत कहा है जिसको अजर अमर पत कहा है वेकुट जगत कहा है जहां आप परमानंद हैं तो आप आनंद की खोज में लें कनेश्टर के टुकड़ों में आनंद मिलता है ये राल्स रोइस हो या एरोप्लेन हो या कुछ लेकसस हो, मर्शडीज हो, नहीं इनमें आनंद नहीं मिलता हूँ इनका इस्तेमाल करो, लिए उस परमानंद को ना भूलो उस परमीश्वर को ना भूलो परमीश्वर की सेवा करने से आपको सुख मिलेगा परमीश्वर की सेवा से बंचित हो जाने से आपको दुख मिलेंगे कलिश मिलेंगे, भटकोगे फसे रहोगे दल दल में जनम मरन जराब्यादी जनम मरन जराब्यादी ये चक्कर लगते रहेंगे आप बार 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 कर्मों से गिर जाओगे तो पशु जानवरों में फिर जनम होते जाएंगे कभी कुटा कभी गोडा कभी गदा यह आत्मा अपनी कर्मों की अपनी भावना से आगी जाती है भावना गंदी है मलीन है तो मलीन इस्थान में जाकी जन्म लेती है consciousness को निखारना चाहिए शुद्द करना चाहिए हमारी भावना शुद्द होनी चाहिए purify your consciousness by chanting भगवान का भगवान की कथा सुनने से आपको लाब मिलता है hearing meditation स्थरवण कला जो है एक ध्यान की कला है और सबसे प्रथम और टॉप कला है एक मात्र भगवान की कथा वारता ग्लॉडिफिकेशन कीर्टन सुनते सुनते आप भगवान के प्रेमी बन जाते भगवान को प्राप्त कर लेते सुनते सुनते प्रेम कीर्टनम विश्नो इस्मर्णम पादसेवनम अर्चनम वंदनम दाश्यम साक्यम आत्मिवेदनम इनमें से कोई व्यक्ति एक को भी पूरी तरह से साद ले तो भगवान को प्राप्त कर लेता है व्यकुंट को प्राप्त कर लेता है परम आनंद को प्राप्त इटर्नल आनंद को प्राप्त कर लेता है इटर्नल पीस सदेव उसके पास होता है सरवणम सुनना कीर्तनम भगवान को गलॉरिफाई करना कीर्तन करना उसका भगवान का सरवत्र वो है फूलों में, कलीों में, कोयलों में, चिडियों में, बाजों में, सिंगों में, हिरणों में, मचलीों में, मगरमच्चों में, हातियों में, गदों में गोडों में, आप में, मोव में जमीन में, आस्मान में सर्वत्र वो है कण कण में भगवान है आप उनको आदर दीजिए, उनको प्रणाम कीजिए उनका पूजन कीजिए लोग पीपल का पूजन करते हैं, पीपल ब्रक्ष का यह जान करके कि पीपल ब्रक्ष में भी विश्णु भगवान परमात्मा छुपे हुए है सत है, अगर इतना जानते हैं तो पीपल का पूजन करने से, पीपल को जल चड़ाने से, खाद देने से पीपल को प्रेम देने से, आपके उपर भगवान प्रसन्न होते हैं भगवान के कृपा आपको मिलती है, इसमें संदे ही नहीं है जैसे ही किसान अपनी खेत में खेती करता है और अपनी सबी फसल के पौधों को प्रेम करता है अवश्यी वो भगवान को ही प्रेम करता है लेकिन यदि अनकोश्यस है, भगवत ग्यान नहीं है उसको अपने पेट की रक्षा करता है भगवान की निए भगवान की सेवा नहीं करता अज यदि किसान को ये ग्यान हो कि तमाम पहधों में वो परमात्मा समाहित देखिए कैसे लहरा रहा है सरसो फूल रही है फूल किल रही है सारी वसंद्र पीली होगी है प्रभू तेरा इतना अस्ताक्षर है आप बिराजे हुए है आपको मैं जल पिलाओं आपको खाट डालू आपकी रक्षा करूं जंगली जानवरों से बचाओं चोरों से बचाओं आपको प्रणाम करके जब पग जाए धान तो घर लाओं सबसे पहले आपको भोग लगाओं और परिवार को खि युद्धता से यह भगवान की भक्ति है भगवान की सेवा है भगवान का कर्म है भगवान के प्रसन्नता के लिए किया गया कर्म है यह भगवान की भक्ति है भक्त्या माम अभी जानाती तो भगवान को तत्व से जान लेते हो जब पेड़ पोधों में पसु पक्षियों म नर्बानरों में, देवी देवताओं में, भगवान समाईत है, तो क्या भगवान सर्वत्र नहीं है? सर्वत्र है. तो आपका इतना संदर रूप है, इतनी संदर बसंदरा है, चांद तारे हैं, संदर फल हैं, बच्चे हैं, संदर चिडिया हैं, किलकारियां बरती हैं, बच्चों की जमाते हैं, कोईले कूग रही हैं बागों में इन सबका रूप है कितने रूप वाने और इस मसुंदरा के इस धर्ती के बाद में कोई रूप ही नहीं है कोई ब्रह्मा नहीं है कोई विश्णू नहीं है कोई शीव नहीं है कोई दुर्गा नहीं है आपकी प्रत्वी से आगे कुछ है ही नहीं तो आपके ज्ञान किवार बंद है कहिए कि आप अज्ञानी की तरह अंदेरे में बटक रहे हैं मूर्ख की तरह अवजाननती माम उमूडा फिर उस परमीश्वर को कैसे पहचान होगी प्रत्वी से आगे किसी चीज को मानती ही नहीं यह तो सत्य की limited हमारी अपूर्ण इंद्रियों से आखों से हमने नहीं देखा ब्रह्मा जी लिए शास्त्रिस का कतन कर रहे हैं स्वयम कृष्न कतन कर रहे हैं बुद्ध कतन कर रहे हैं गुर्णानक देव कतन कर रहे हैं, महाभीर स्वामी कतन कर रहे हैं, लौड जीसस कतन कर रहे हैं, यह क्या सब जूटे हैं, यह आपको ब्रहमित कर रहे हैं, यह आपको दोके में रख रहे हैं, नहीं, उन्होंने यह जाना है, पहिचाना है, देखा है, चैतन विवाने थे पागल थे मेरा भाई की तरह ही कृष्ण जी के प्रेम में तो उन्होंने कृष्ण को पहचाना हर अर नाम जपंत्या कच्छुन कहे जमकाल किच्छुन कहे जमकाल नानक मन तन सुखी रहें अन्ते मिलें वो पाल गुर्णानक देवजी ने उपदेश किये संसार को अरे मन हे संसारिक मन हे युनिवर्सल माइंड उस प्रभू को पहचानो प्रभू की सरण में आओ उनको रिजहाओ उनको प्रेम करो पत्रम पुस्पम फलम तोयम जो कुछ भी तुमारे पास हो एक पत्ता हो एक फूल हो एक फल हो कुछ भी नहीं है जल तो होता होगा जल भी अरपन कर दो किसी प्यासे को जल इस भाव से पिला दो कि परमिश्वर मेरे द्वारे आया जल पी रहा है मेरे हाथ से प्रणाम कर दो तो जल चाहे किसी ने भी पिया हो चाहे गदे ने भी पिया हो ओ जल परमिश्वर को प्राप्त होता है मेरे प्रेम भाव से बड़े भक्त के हाथ से यदि मुझे जल का ग्लास मिल्या पीने को तो इसको मैं पी लेता हूँ मैं स्विकार करता हूँ और यह साइंस भगवान की इतनी परम है कि आपने जिस भाव से वो जल प्रदान किया है किसी को पिलाया है वो परमिश्वर को प्राप्त हो जाता है यदि परमिश्वर भाव से आपने जल पिलाया है यदि कोई प्यासा होगा कोई प्राणी बेचारा कोई जीवात्मा, कोई गदा-गोडा, या कोई विकारी, इस भाव से, या मेरा अथिती, इस भाव से पलाया, तो ये अथिती और गदे-गोडे को इप्राप्त होता है, पर मेश्वर को नहीं, आपके भाव की बात है सारी.